चीन में सुबह सुबह जोरदार भूकंप से ऐसी तबाही मची कि चारों ओर लाशों के ढेर लग गए हैं। दरअसल चीन में आज यानी बुधवार तड़के जोरदार भूकंप आया, जिसमें 100 से अधिक लोगों की जान चली गई है और 200 से अधिक लोग घायल बताए जा रहे हैं। चीन की सरकारी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चीन के उत्तर पश्चिम यानी चीन के गांसू किंघई प्रांत में आए 6.2 तीव्रता के जोरदार भूकंप में मरने वालों की संख्या अभी तक 110 के पार चली गई है। बताया जा रहा है कि यह भूकंप इतना जोरदार था कि इसमें कई इमारतें भी ध्वस्त हो गई हैं और चारों ओर चीख पुकार मच गई है। समाचार एजेंसी एपी की रिपोर्ट के मुताबिक आधिकारिक समाचार एजेंसी सिन्हुआ ने कहा है कि सोमवार देर रात आए भूकंप में गांसू प्रांत में 100 और पड़ोसी किंघई प्रांत में 11 लोगों की जान चली गई है। सिन्हुआ ने कहा कि इस भूकंप में 200 से अधिक लोग घायल हुए हैं। गांसू में छियानवे और किंघई में 124 लोग घायल हुए हैं। भूकंप किंघई के साथ प्रांतीय सीमा से लगभग पाँच किलोमीटर दूर गांसू के जिशिशान काउंटी में आया है। जानकारी के मुताबिक भूकंप से सबसे ज़्यादा नुकसान काउंटी डियाओजी और किंघई प्रांत में हुआ है। यहाँ कई इमारतें गिरने से लोग मलबे में दब गए हैं, जिन्हें निकालने में रेस्क्यू टीमें जुटी हुई हैं। मृतकों और घायलों का आंकड़ा अभी बढ़ भी सकता है। वहीं सीईएनसी ने बताया है कि भूकंप का केंद्र 10 किलोमीटर की गहराई पर 35.7 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 102.79 डिग्री पूर्वी देशांतर में दर्ज किया गया है। वहीं आपातकालीन सेवाएँ लोगों की सहायता में जुट गई हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर पीड़ितों तक मदद पहुंचाई जा रही है। वहीं सिन्हुआ की रिपोर्ट के मुताबिक आपदा रोकथाम, न्यूनीकरण और राहत के लिए चीन के राष्ट्रीय आयोग और आपातकालीन प्रबंधन मंत्रालय ने स्तर चार आपदा राहत आपातकाल को सक्रिय कर दिया है। हालाँकि उच्च ऊंचाई वाले क्षेत्र होने के कारण यहाँ भीषण सर्दी है, जिसके चलते रेस्क्यू ऑपरेशन में समस्याएँ आ रही हैं। आपको बता दें कि पिछले साल सितंबर में चीन में 6.8 तीव्रता के भूकंप से कम से कम चौहत्तर लोगों के मारे जाने की सूचना मिली थी। उस भूकंप ने भी चीन के दक्षिण पश्चिमी प्रांत सिचुआन को हिला दिया था, जिससे प्रांतीय राजधानी चेंगदू में भूस्खलन हुआ था और इमारतें हिल गई थी। यह भूकंप ऐसे समय में आया था जब चीन की 21 मिलियन आबादी कोरोना की वजह से लॉकडाउन में थी। हाल के वर्षों में चीन का सबसे घातक भूकंप 2008 में 7.9 तीव्रता के साथ आया था, जिसमें सिचुआन में लगभग नब्बे हजार लोग मारे गए थे। भूकंप के चेंगदू के बाहर के कस्बों, स्कूलों और ग्रामीण समुदायों को तबाह कर दिया था, जिसकी वजह से पुनर्निर्माण के काम में चीन को वर्षों लग गए थे। वहीं एक बार फिर अब चीन में भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए inkhabar के साथ।